प्रोजाना ताजा खबरे पाने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को दबाईए इस घंटी के बटन को पाएं लेटस खबरे सबसे पहले शहर में शनीवार को एक साथ तीन प्रकरण दर्ज हुए है इनमें बाड मेर के परिवार भी शामिल है चौपासनी हाउजिंग बोर्ड पुलिस इस बारे में जांच में जुटी है यह है मामला दैश चौपासनी हाउजिंग बोर्ड पुलिस थाने के एस आई गणत तल्लाल बताया कि बाड मेर के विशाला तेहसी के सोनडी की रहने वाली सीता पतनी मंगलसी की तरफ से प्रात्मे की दी गई इसमें बताया गया कि वर्ष 2016 से 17 जूदपूर के चौपासनी हाउजिंग बोर्ड में रहने वाली नमरता आरे और उसके पती गोपाल आरे ने एक पीडित लोग जुड़ सकते हैं सीता से 6 लाक एक अन्य पीडित से 5 लाक और 30,000 रूपे ठगी होना अभी तक सामने आया है इन लोगों ने कम समय में ज्यादा पैसे कमान के फेर में अपनी जमापूंजी भी घवा दी पुलिस का मानना है कि इस कमपनी ने और भी कई लोग को ठगा होगा